Hello everyone, welcome to this session. आप लोगों की तरफ से एक कॉमन query जो बार-बार आ रही है वो ये कि सर RBI Grade B 2024 की नोटिफिकेशन कब रिलीज होने वाली है। और ये प्रश्न आपके दिमाग में आना भी स्वाभाविक है क्योंकि इस बार इंडिया में, हमारे देश में जनरल इलेक्शंस भी हैं फॉर लोकसभा, ठीक है। तो नोटिफिकेशन उससे पहले आएगी या उसके बाद में आएगी, तो ये बहुत सारे सवाल आपको भी परेशान कर रहे होंगे और आपकी इंक्वायरीज को सुन सुन के थोड़ा बहुत डाउट हमारे मन में भी आना शुरू हो जाता है। बट मैं एक एश्योरेंस आपको दे रहा हूं यहाँ पे, वो ये कि चाहे पहले आई इलेक्शन से चाहे बाद में आई, लेकिन आपको ये तो मालूम है ना कि नोटिफिकेशन पक्का आएगी। अगर पक्का आएगी तो एक सवाल आप अपने आप से पूछिए कि क्या आप इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर्ड हैं? आपको पता है कि नोटिफिकेशन आने वाली है, चांसेस हैं, लेकिन क्या आपकी प्रिपरेशन पूरी है? आप ये सवाल अपने आप से पूछिएगा। मैं ऐसे बहुत सारे एस्पिरेंट्स को जानता हूं, at the time of 2023 RBI Grade B examination कुछ लोग नोटिफिकेशन का वेट करते रहे और जब आई तो एग्जाम से पहले बहुत कम समय था और वो क्वालिफाई नहीं कर पाए फॉर the phase 2 examination. बहुत सारे बच्चे ऐसे भी थे जो फेज 2 के लिए ही प्रिपेयर करते रहे और जब एट the moment उनको लगा कि यार अब Phase 1 आ गया है और उन्होंने थोड़ा बहुत प्रैक्टिस या यहां उधर उधर उसे थोड़ा कंटेंट जुटाना शुरू किया और प्रिपेयर किया, तो वो भी Phase 1 के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए। जानते हैं कारण क्या है? क्योंकि Phase 1 पेपर का लेवल डिफिकल्ट होता जा रहा है। हमें लगता है कि जो कट ऑफ है, overall cut off for Phase 1 वो 60 या 60 से नीचे है, बट 60 या 60 से कम 54 पॉइंट समथिंग मार्क्स लेना भी आज के टाइम पे इतना आसान नहीं है। इस एग्जाम के अंदर बहुत सारी दुविधाएं आती हैं, ठीक है। एक तो अच्छे लेवल का कंटेंट जो आपको पढ़ना है, दूसरा क्योंकि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, चाहे क्वांट है चाहे रीजनिंग है, वहां पे आपको बहुत सारी प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी और न्यू पैटर्न के अच्छे क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे और यहां पे आप लैक कर जाते हैं और जिस वजह से आपका जो एक ग्रेड बी मैनेजर बनने का सपना है वो पूरा नहीं हो पाता। इन सब आशाओं और अपेक्षाओं पे खरा उतरने के लिए हमने लॉन्च किया है हमारा RBI Grade B 2021 का 2024 के लिए Phase 1 का LIVE Crash Course। इस LIVE Crash Course के अंदर हम आपको क्या-क्या कंप्लीट करवाएंगे, कैसे ये बैच चलेगा, कितने दिन में और कब से शुरू होने जा रहा है, इसकी कंप्लीट डिटेल आज की इस वीडियो में हम शेयर करेंगे। बट उससे पहले जो चीजें जानना आपके लिए जरूरी है, हम ये बैच लेकर के क्यों आ रहे हैं। पहली चीज तो पेपर का लेवल टफ है, नो डाउट। दूसरा क्या है, बहुत सारी चीजें हैं जो आपको शायद टाइमली और अपडेटेड उसमें उपलब्ध नहीं हो पाती, जिसकी वजह से, और एक सबसे बड़ी चीज तो है अवेयरनेस, ठीक है। अगर वो अवेयरनेस नहीं होगी तो शायद आप इस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इस बैच वन, सॉरी बैच 3 हमारा ये है Phase 1 का, तो इसमें क्या-क्या चीजें हम आपको दे रहे हैं वो डिटेल में बात करेंगे। बट उससे पहले मैं ये बैच लाने के पीछे जो कारण है वो ये भी है क्योंकि बैच वन और बैच टू के जो फीडबैक है ना, वो वो चीजें हमें मोटिवेट करती है, वो प्रेरित करती हैं, ठीक है। तो ये हमारे बैच वन और बैच टू के बहुत सारे फीडबैक हैं जिसकी वजह से हमने इन्हीं बच्चों की के मोटिवेशन की वजह से हमने जो है वो ये बैच थ्री शुरू किया है। पहले तो इन इन फीडबैक्स को आप आराम से पढ़ लीजिएगा बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे कि हम Phase 1 के लिए एक Crash Course लॉन्च कर रहे हैं और ये बैच थ्री होगा जिसमें आपको फ्लैट डिस्काउंट भी मिल रहा है फिफ्टी परसेंट का, जिसके लिए आपको कोड यूज करना है लाइव, ठीक है। डिटेल इस बैच की अभी डिस्कस करेंगे, लेकिन ये ध्यान रख लीजिएगा कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे या हमारी वेबसाइट पे या EduTap की ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर पे जाके, वहां पे आपको ये बैच मिल जाएगा। सबसे अच्छा तो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और जाकर के इस बैच से जुड़िएगा। फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिल रहा है और कोड यूज करना है लाइव, ठीक है। अब डिटेल में बात करते हैं कि इस बैच के अंदर क्या-क्या चीजें आपको मिल रही है। सबसे पहली चीज तो ये बैच सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी डेज में कवर होगा, ठीक है, ओनली सिक्सटी डेज, ठीक है। टोटल आपको सिक्सटी डेज में ये बैच हम कंप्लीट करके देंगे, जिसमें आपकी डेली टू आवर्स की लाइव क्लास होगी, ठीक है। और इन क्लासेज का शेड्यूल मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, सारे सब्जेक्ट हम कवर करेंगे। क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश की क्लासेज होंगी और जीए का आपको कंप्लीट मटेरियल मिलेगा, चाहे आपका करंट अफेयर वाला पार्ट है, रिपोर्ट्स हैं, स्कीम्स है, सब चीजें वो मेरे साथ फैकल्टी अवेलेबल है। यहाँ पे गुरकिरत सर है, मेघना मैम है, आपको डिटेल में समझा देंगे कि हम क्या-क्या चीजें देंगे, ठीक है। दूसरा, ये बैच स्टार्ट हो रहा है नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी से, ठीक है, उन्नीस फरवरी से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। सिक्सटी डेज, दो घंटे डेली, और क्या-क्या हम कवर करेंगे आइए डिटेल में बात करते हैं। मैं आपको ले चलता हूं बैच पे, ठीक है। तो हम यहाँ पे लाइव हमारा ये जो कोर्स है ये ओपन कर रहे हैं हम लोग। तो ये हमारा कोर्स है RBI Grade B 2024 Phase 1 Crash Course batch 3 है ये हमारा। तो इसमें आपको जब आप इससे जुड़ेंगे तो यहाँ पे आपको तीन सेक्शन दिखाई देंगे। पहला सेक्शन है जिसमें Phase 1 जनरल अवेयरनेस वाला सेक्शन, दूसरा है जिसमें आपको सेक्शनल क्विज और फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेगा, और तीसरा जो ये सेक्शन है ये लाइव क्लासेस का सेक्शन है। तो जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखेगा शेड्यूल, ठीक है। आप ये शेड्यूल देख लीजिएगा फटाफट से। अब देखो यहाँ पे प्रॉपर हमने पूरा शेड्यूल बना के आपको दिया है। इस शेड्यूल में आप अगर देख पा रहे हैं, मैं थोड़ा सा इसको जूम भी कर देता हूं अगर थोड़ा इश्यू है तो। नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी से क्लासेस स्टार्ट हो रही है, नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी मंडे से। क्लास का जो टाइमिंग होगा वो सिक्स थर्टी टू एट थर्टी P M होगा, क्योंकि ये दोनों लोगों के लिए, अगर आप स्टूडेंट हैं या आप एक वर्किंग एस्पिरेंट हैं तो दोनों के लिए अच्छा टाइम होता है कि अपना काम करके आइए और रात में आकर के आराम से बैठ के पढ़िएगा, ठीक है। तो जो पहली क्लास है वो क्वांट की ओरिएंटेशन वीडियो होगी, मैं खुद आपको क्वांट पढ़ाऊंगा इसमें, और सारे टॉपिक कवर किए जाएंगे इसमें। जितने भी आपके टॉपिक हैं जो RBI Grade B में पूछे जाते हैं वो सारे कवर्ड होंगे इसमें, चाहे आपका सिंप्लीफिकेशन है, नंबर सीरीज है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, परसेंटेज, रेशियो, डीआई, ये सब चीजें। और जो चीजें इसमें पढ़ाई जाएगी इस बैच के अंदर वो आपकी अव्वल दर्जे की होगी। इसमें हम बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे, बिल्कुल छोटी-छोटी बातें भी मैं आपको बताऊंगा। क्लास के अंदर ही उस टॉपिक से रिलेटेड पिछले छह साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और अलग से आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की पीडीएफ्स भी मिलेंगी, ठीक है, अलग से पीडीएफ भी मिलेगी और हम क्लास में भी कवर करेंगे। और साथ के साथ आपको न्यू पैटर्न और एग्जाम में पूछे जाने वाली डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के क्वेश्चन यहाँ पे हम लाइव डिस्कस करेंगे। ये क्लासेस लाइव होंगी, लेकिन ये अगर आप लाइव नहीं देख पाते हैं कभी कभार किसी रीजन की वजह से, तो आप इनको ये रिकॉर्डेड भी अवेलेबल रहेगी। और इस बैच की जो वैलिडिटी है वो थर्टीएथ नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक है शायद, है ना। तो एक बार मैं आपको दोबारा फिर से दिखा भी दूंगा, यह वन ईयर के लिए है, 365 डेज के लिए, तो वो अभी हम आपको दिखा देंगे यहाँ पे। वो आप जब कोर्स परचेज करेंगे तो वहां इंफॉर्मेशन पूरी मिलेंगी, वहां पढ़ भी सकते हैं आप, ठीक है। लेकिन नो डाउट ये मत सोचिएगा कि पेपर से पहले खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो 365 डेज में तो आपका पेपर हो ही जाना है। चलो, तो वो सारी चीजें रहेंगी, तो हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। क्वांट वाला सेक्शन सारा कंप्लीट मैं पढ़ाऊंगा आपको। और सबसे खास बात क्या है कि यहां पे आपको इस बैच के अंदर देखो, जब लाइव क्लास आप लेंगे ना तो कोई भी आपका डाउट होगा वो साथ के साथ रिजोल्व हो जाएगा। आप अपनी कोई भी क्वेरी लाइव फैकल्टी से पूछ पाएंगे। और दूसरा क्या है कि एक तो प्रैक्टिस, क्योंकि क्वांट और रीजनिंग देखो भाई, जितना जब तक आप एग्जीक्यूट नहीं करोगे ना, आपने सीख भी लिया चाहे, लेकिन आपने प्रैक्टिस नहीं की तो तब तक आप वो नहीं दे पाओगे जो आपको एग्जाम में देना है, आउटपुट नहीं आएगी फाइनल। तो फाइनल आउटपुट के लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो यहां लाइव प्रैक्टिस होगी, ठीक है। कंसेप्ट सीखिए, फिर लाइव प्रैक्टिस करिए, अपने डाउट रिजोल्व करिए। एक कंप्लीट मेंटरशिप है यार, एक मेंटर आपके सामने बैठा है, आपको जो मर्जी पूछना है पूछिएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर आपको इन पे बेस्ड चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेंगे। जैसे एक टॉपिक हमने पढ़ा, उस पे क्वेश्चन करवा लिया हमने, कंसेप्ट पढ़ लिया, न्यू पैटर्न, PYQ सब कुछ, फिर उस पे बेस्ड प्रैक्टिस क्वेश्चन, उनमें भी कोई डाउट आए तो अगले दिन आकर के फैकल्टी से आप पूछिएगा, ठीक है। तो ये आपका नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी से क्वांट की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और जो क्वांट की क्लासेस हैं वो आपकी नाइन्थ ऑफ मार्च तक चलेंगी, जिसमें प्रोबेबिलिटी तक सारे चैप्टर हम कवर करेंगे। उसके बाद फिर इलेवेंथ ऑफ मार्च से आपकी इंग्लिश की क्लासेस स्टार्ट होंगी। इंग्लिश आपको नरवीर सर पढ़ाएंगे, नरवीर सर अभी है नहीं यहाँ, अवेलेबल नहीं है अभी हमारे साथ, लेकिन सारी क्लासेस आपको इंग्लिश वाली नरवीर सर देंगे। बहुत अच्छे अच्छे तरीके से इंग्लिश को मतलब एक कंसेप्चुअल वे में, ठीक है, कवर करना, शायद जो नॉन इंग्लिश बैकग्राउंड जिनका अच्छा नहीं होता है इंग्लिश, उन लोगों को भी बहुत आराम से समझ में आएगी यहाँ पे, ठीक है। तो सारे टॉपिक आपके इंग्लिश के भी कवर किए जाएंगे और वही शेड्यूल यहाँ भी रहेगा 6:30 टू 8:30, तो सारी चीजें, ठीक है। उसके बाद फिर 28 मार्च के बाद आपका रीजनिंग वाला सेक्शन शुरू हो जाएगा। तो रीजनिंग आपको मेघना मैम पढ़ाएंगे, ठीक है भाई, और ये सिक्सटीन ऑफ अप्रैल तक आपका बैच चलेगा। तो अब रीजनिंग में क्या-क्या चीजें होंगी वो मेघना मैम डिस्कस करेंगे, बट मैं क्वांट में आपको बता देता हूं।
देखो यहाँ पे जब आप ये देखेंगे शेड्यूल पूरा, जैसे पहली ही क्लास हमारी एक ओरिएंटेशन क्लास है, उसके बाद अगर हम देखें जैसे आप ये 20 फरवरी वाली क्लास खोलेंगे तो यहाँ पे आपको एक ट्रायल क्लास मिल जाएगी, समझ रहे हैं, ये नॉर्मली उन बच्चों के लिए है जो अभी, लेकिन आपको तो सारी अवेलेबल होंगी टोटल। और यहाँ पे आपको क्या होगा कि आपको पीडीएफ भी मिलेगी, यहीं पे क्विजेज भी मिलेंगी, तो सारी चीजें अवेलेबल हो जाएंगी। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो यहाँ टॉपिक वाइज जो टॉपिक है उसी के नीचे क्लास, उसी के नीचे पीडीएफ और उसी के नीचे क्विजेज, ये सारा आपको मिलेगा, ठीक है। और इसके अलावा सेक्शनल टेस्ट और फुल लेंथ टेस्ट, यानी कि यहाँ पे हम चैप्टर वाइज चीजें तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे LIVE Classes के अंदर, उसके बाद अलग से फिर सेक्शन वाइज आपको, अ, क्वांट के अलग से टेस्ट मिलेंगे, रीजनिंग के अलग से, इंग्लिश के अलग से और जीए के अलग से, ठीक है। और उसके बाद फिर फुल लेंथ टेस्ट भी होंगे। तो ये कंप्लीट इस बैच के अंदर रहने वाला है, ठीक है। तो क्वांट में हम कंप्लीट पढ़ेंगे, चाहे अर्थमेटिक वाला डीआई हो चाहे नॉर्मल डीआई हो, हर एक टॉपिक पर data sufficiency, statement based question, सब कुछ रहेगा। रियली मजा आएगा, बहुत अच्छी प्रैक्टिस होगी। ये मैं आपको यहाँ पे इंश्योर कर रहा हूं कि इस बैच से जुड़ने के बाद आपको Phase 1 में अगर आप भी मेहनत करते हो तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, तो अब रीजनिंग में कैसे चीजें कवर होंगी वो मेघना मैम आपको बताएंगे, तो मैं बुलाना चाहूंगा मेघना मैम को।
सो हेलो स्टूडेंट्स, तो हम रीजनिंग का जो बैच आपका स्टार्ट होने वाला है, जैसे सर ने बताया 29 मार्च से आपकी क्लासेस स्टार्ट होने वाली है। टाइमिंग वही रहेगी आपकी 6:30 टू 8:30, ठीक है। सो फर्स्ट क्लास हमारी होने वाली है ओरिएंटेशन क्लास, जिसमें हम डिस्कस करेंगे पूरे चैप्टर, पूरा सिलेबस डिस्कस करेंगे, स्ट्रेटेजी डिस्कस करेंगे और हम प्रीवियस ईयर ट्रेंड भी डिस्कस करेंगे, कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कितना आपको उसमें ध्यान देना चाहिए, कितनी प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम ओरिएंटेशन क्लास में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से अब आपके लिए इंडिविजुअल स्ट्रेटेजी आप बना सकते हैं कि आपको किस चैप्टर में कितना ध्यान देना है, कितनी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो उसके बाद फिर नंबर, फर्स्ट चैप्टर हमारा स्टार्ट होगा alphabetical and alpha numerical series. अब आप बोलेंगे चैप्टर तो बहुत ईजी है, ये क्या कर रहा है यहाँ पे, बट ऐसा नहीं है, हम कोई भी चैप्टर यहाँ पे मिस नहीं करने वाले हैं, चाहे वो सिंपल हो चाहे वो डिफिकल्ट हो। वाई? बिकॉज यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, ठीक है। फिर आपका कोडिंग डिकोडिंग है, इसमें हम बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन से लेकर आपके लॉजिकल कोडिंग डिकोडिंग भी यहाँ पे कवर करेंगे। आप इसके बाद मतलब यहाँ इन सेशंस के बाद आई एम श्योर कि आप लॉजिकल कोडिंग डिकोडिंग पे कहीं नहीं अटकोगे, क्योंकि कई बार स्टूडेंट्स का डाउट ये होता है कि हम 15 टू 10 मिनट्स भी इस क्वेश्चन में खर्च कर देते हैं बट हमको फिर भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा होता है, right. But after this session आपका ये सॉल्व जरूर होगा। देन मशीन इनपुट आउटपुट हम करेंगे, सिलोजिज्म पढ़ेंगे, ठीक है, inequality, ranking and order, blood relation, direction sense, seating arrangement and puzzles आप डिफरेंट डिफरेंट पढ़ेंगे, अलग अलग दिन होगा आपका। वही 2 आवर्स की क्लास है बट क्लास आपकी 2 आवर्स से भी ज़्यादा जाएगी क्योंकि हम आपके सारे डाउट्स कवर करेंगे, ठीक है। तो जब तक डाउट्स कंप्लीट नहीं होंगे किसी भी स्टूडेंट का तब तक आपकी क्लास चलती रहेगी। सो आपका यहाँ पे पजल है, डेटा सफिशिएंसी है एंड डेटा सफिशिएंसी के बाद भी क्रिटिकल रीजनिंग दो पार्ट में आपका है, ठीक है। तो दो दिन हम क्रिटिकल रीजनिंग भी पढ़ने वाले हैं, तो ये वाला जो टॉपिक है आपका ये भी मिस नहीं होगा क्योंकि इसकी भी अच्छी खासी वेटेज आपके एग्जाम में रहती है। और इसके बाद ये सारे सेशंस के बाद आपको क्विज अटेंड करनी है, ये ध्यान रखिएगा। जैसे सर ने बताया क्विज आपको मिलेगी तो उसको ज़रूर अटेंड करिएगा एंड सेक्शनल टेस्ट भी आपको ज़रूर अटेंड करना है।
चलिए, तो मेघना मैम ने आपको बताया कि किस तरीके से वो यहाँ पे कंप्लीट रीजनिंग को कवर करेंगे, जो भी topic RBI grade B exam में पूछे जाते हैं बहुत अच्छे तरीके से। और लाइव का मतलब ये होता है यार कि कोई भी क्वेरी आए, कोई भी डाउट आए, आप फैकल्टी से सीधा पूछ सकते हो, बात कर सकते हो। अदरवाइज क्या होता है, चीजें अधूरी छूटती रहती हैं, आज कुछ हुआ कल कुछ हुआ, और यहाँ पे आपने पढ़ा सीखा, कोई डाउट आया साथ के साथ रिजोल्व कर लिया, साथ के साथ प्रैक्टिस कर ली, तो उससे मजेदार चीज कुछ हो ही नहीं सकती, ठीक है। तो ये आपका शेड्यूल रहेगा LIVE Classes का। और इसके अलावा हमने आपको बताया था कि हम आपको इसमें सेक्शनल टेस्ट और फुल लेंथ टेस्ट भी देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका कंप्लीट एक यहाँ पे शेड्यूल है, जिसमें आपको क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश के आप देखेंगे यहाँ पे देखो कि क्वांट के आपको सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे 10, फिर रीजनिंग के 10, फिर इंग्लिश के 10 टेस्ट मिलेंगे आपको, और फिर आपको जो फुल लेंथ मॉक टेस्ट है वो आपको इस कोर्स के अंदर मिलेंगे सारे के सारे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पे आपको LIVE Classes तो मिलेगी ही मिलेंगी, चैप्टर वाइज क्विजेस तो मिलेंगी ही मिलेंगी, लेकिन उसके साथ साथ आपको सेक्शनल और फुल लेंथ टेस्ट भी मिलेंगी, तो आपको कहीं और से प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और एक प्रॉपर टीम है हमारी, ठीक है। फैकल्टी से मैं आपको रूबरू करवा रहा हूं, लेकिन बैक एंड पे भी सपोर्ट टीम है जो आपकी क्वेरीज, जो आपके डाउट्स रेडी करने के, रिजोल्व करने के लिए रेडी रहते हैं हमेशा। तो एक कंप्लीट इकोसिस्टम हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। अब एक नेक्स्ट जो डाउट आपके मन में आ रहा होगा कि सर क्वांट रीजनिंग इंग्लिश की तो क्लासेज हो जाएँगी, लेकिन व्हाट अबाउट जनरल अवेयरनेस, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस में को किस तरीके से हम इस बैच में कैटर करेंगे वो आपको बताएँगे गुरकीरत सर। तो over to Gurkirat sir.
Thank you sir. So guys, if I talk about general awareness, देखिए जनरल अवेयरनेस में based on the analysis of past 5 years examination, I will say GA जो है आपका चार पिलर्स पे स्टैंड करता है। वो चार पिलर्स क्या है? स्कीम्स हैं, रिपोर्ट्स हैं, करंट अफेयर्स हैं और आपकी आरबीआई वेबसाइट है। इसके बाहर से यहाँ पे सवाल जो है जनरली अभी हमें देखने को नहीं मिले क्योंकि यहीं पे ही आपका समअप हो जाता है। And this thing is sum up in this specific course for you in the different sections that you will see, because हमने हर एक सेक्शंस को प्रॉपर वेटेज दिया है। Schemes which are relevant for phase 1 and phase 2, there is a specific section by the name of schemes tab. तो यहाँ पे आपको एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट मिलेगा, उसके साथ you will be able to attempt the quiz. तो आपको दोनों यहाँ पे क्विज मिलेंगे in the schemes document. So full fledged schemes document है। अगर मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ इस डॉक्यूमेंट के बारे में, when you will get into the course also. यहाँ पे आपको तीन सेक्शंस मिलते हैं।
फर्स्ट सेक्शन, कोई भी ऐसी स्कीम जो कि मेजर लॉन्च हुई है, there is any update there that will be there. इसके अलावा कोई स्कीम्स जिनका नाम आया है या फिर कुछ ऐसी मिनिस्ट्रीज की स्कीम है जो कि इतनी रेलिवेंट नहीं है बट फिर भी न्यूज में है, that will be covered under your second section. और स्कीम्स बहुत रिपीटेड होती हैं तो हमने एक थर्ड सेक्शन स्पेसिफिकली आपके लिए बनाया है, that is known as reference section, जहां पे आपको ये पता चलेगा कि कौन सी ऐसी स्कीम है जो पिछले 2-3 मंथ्स में न्यूज में थी और अभी उसके ऊपर कुछ ना कुछ न्यूज आई है, so that you are in touch with those schemes also. इसके बाद आता है दूसरा कंपोनेंट, अगर मैं बात करूं that is your reports component. तो रिपोर्ट्स के लिए ना आपके कोर्स में बेसिकली हमारे पास 3 सेक्शंस हैं डेडिकेटेडली। वो कौन से कौन से? If your reports are monthly, जैसे कि वर्ल्ड इकोनॉमिक वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट निकाली, डब्ल्यूटीओ ने रिपोर्ट्स निकाली जो मंथली बेसिस पे हैं, we have a design designated document जिसका नाम है रिपोर्ट्स टैब। यहां पे भी आपकी रिपोर्ट्स बहुत स्ट्रक्चर्ड वे में स्ट्रक्चर्ड है, जहां पे first section covers those reports which are released by national and international organizations related to your syllabus. और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, ये रिपोर्ट्स आपकी Phase 1 Phase 2 दोनों के लिए यूजफुल हैं। दूसरे सेक्शन में वो रिपोर्ट्स जो कि प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस निकाल रही हैं, ठीक है, सिलेबस रिलेट करती है, तो वो भी यहाँ पे कवर्ड हैं। किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ने रिपोर्ट निकाली, हार्डकोर Phase 1 की एक रिपोर्ट है, तो वो भी यहाँ पे आपकी कवर्ड है। इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक रिपोर्ट्स हैं जो आपकी सिलेबस में मेंशन है, जैसे कि आरबीआई की एनुअल रिपोर्ट हो गई, आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट होगी, ट्रेंड्स एंड प्रोग्रेस की रिपोर्ट होगी, तो वो रिपोर्ट्स आपकी मिसलेनियस रिपोर्ट सेक्शन में कवर्ड है, which means कोई भी ऐसा पार्ट जो आपके सिलेबस में डिफाइंड है वो आपका यहाँ पे मिस नहीं होगा, ठीक है। इसके अलावा बजट के लिए हमारा स्पेसिफिक सेक्शन है, और इसके बाद जो भी बचा करंट अफेयर्स में उसके लिए आपके डिफाइंड मैगजीन का नाम है करंट टैब, जहां पे अले अलग आपको फिर डिवीजन मिलेगा जीए, जीए प्लस ईएसआई, यानी कि वो करंट अफेयर्स जो आपके ईएसआई सिलेबस से रिलेट करते हैं, जीए प्लस फाइनेंस वो चीजें जो आपकी फाइनेंस सिलेबस से रिलेट करती हैं। तो कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज आपको यहाँ पे मिलेगा। अब पॉइंट नंबर 2 कि जीए की LIVE Classes नहीं है तो सर क्या करें? देखिए उसके लिए क्या है कि आप मटेरियल यहाँ से पढ़ सकते हैं। इसी के अलाइंड ही हमारी यूट्यूब की सीरीज चलती है। दो सीरीज हैं, एक है सिटी 360 जहां पे हम आपको जीए और ईएसआई के करंट अफेयर्स करवाते हैं। इसके अलावा आरबीआई वेबसाइट या फिर फाइनेंस करंट अफेयर्स के लिए हमारी सीरीज है फाइनेंस 360। दोनों ही सीरीज आती हैं ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को। फाइनेंस सीरीज आती है 10 AM सुबह और सिटी 360 आती है 5 बजे। तो आप वहां से इसी कोर्स को वहां पे आप कहीं ना कहीं अलाइन कर सकते हैं। और अगर कोर्स में कोई डाउट आता है तो देखिए यहाँ पे डिस्कशन फोरम में जाके आप अपनी क्वेरीज पोस्ट कर सकते हैं और कंसर्न फैकल्टी आपको वहीं पे रिवर्ट कर देगी। तो I hope आपको कॉम्प्रिहेंसिवली पता चल गया होगा जीए कैसे कवर होगा। Now I will hand over the mic again to Vishnu sir to give to give brief about this thing.
Thank you Gurkirat sir ने बहुत अच्छे तरीके से आपको बताया कि किस तरीके से हम जो जीए वाला सेक्शन है वो यहाँ पे कैटर करेंगे, चाहे आपकी रिपोर्ट्स हैं, चाहे स्कीम्स हैं, चाहे करंट अफेयर है, सब चीजों को बहुत प्रॉपर तरीके से आपको यहाँ डॉक्यूमेंट के थ्रू आपको दिया गया है। और सबसे बड़ी खास बात ये क्या है कि जीए के अंदर भी हमने यहाँ पे आपको क्विजेज वगैरह प्रोवाइड किए हैं ताकि आप उन चीजों को पढ़ करके क्वेश्चन कैसे फ्रेम कर सकता है एग्जाम में वो भी प्रैक्टिस यहाँ पे कर पाए। ठीक है, तो करंट अफेयर में भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है इस कोर्स में आने के बाद। तो यहाँ से आपको सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं कि किस तरीके से ये कोर्स जो है वो चलेगा, जिसमें आपको क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश की LIVE Classes मिलेंगी, रिकॉर्डेड भी अवेलेबल रहेंगी। ठीक है, अगर आप कोई क्लास मिस कर जाते हैं, लाइव अटेंड नहीं कर पाते, तो मल्टीपल टाइम उसको बाद में भी देख सकते हैं। आपको टॉपिक वाइज टेस्ट तो मिल रहे हैं, साथ में सेक्शनल टेस्ट और फुल लेंथ टेस्ट, और जीए की जो है वो Phase 1 के लिए कंप्लीट कवरेज मिल रही है। ठीक है, तो इस बैच का जो लिंक है बच्चे वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, और इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट पे जाके या EduTap की ऐप डाउनलोड करके वहां से भी इस बैच के साथ जुड़ सकते हैं। दो चीजें ध्यान रखिएगा इस बैच पे, एक तो आपको कोड यूज करना है लाइव, सो दैट आपको 50% का जो ऑफ है वो मिल जाए। ठीक है, और दूसरा याद रखिएगा जो क्लासेज हैं वो नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रही है। ठीक है, नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रही है, डेली 2 घंटे की क्लास होगी, 2 महीने का टाइम हमने रखा है, 60 डेज में हम इस बैच को कंप्लीट कर देंगे बहुत अच्छी प्रैक्टिस के साथ। ठीक है, और कोई भी क्वेरी आपकी होगी तो वो आप हमसे LIVE Class में तो आप लाइव पूछ सकते हो, उसके अलावा डिस्कशन फोरम पे, ईमेल्स पे या फैकल्टी से बात कर सकते हो कैलेंडली कॉल के थ्रू, या वैसे भी अपनी कॉल शेड्यूल करवा सकते हो। तो ये सारी चीजें आती हैं हमारे इकोसिस्टम के अंदर जो बेस्ट है आप लोगों के लिए, अगर आप भी मेहनत करते हैं तो, क्योंकि सिर्फ बैच खरीदने से कुछ नहीं होता है। अगर आप में जज्बा है, आपने सोचा है कि मुझे RBI Grade B Manager बनना है, लेकिन वहां कोई बाधा है, कोई रुकावट है कि आपको अच्छे लेवल का कंटेंट नहीं मिल रहा, कोई आपकी क्वेरीज रिजोल्व कर दे, कोई आपको लाइव पढ़ा दे, अच्छी चीजें आपको एक जगह मिल जाए, तो आइए इस बैच को ज्वाइन करिए और मिल करके हम RBI Grade B Manager बनने का जो अपना का सपना है उसे पूरा करेंगे। तो और अधिक जानकारी के लिए हमारे नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, जो हमारा नंबर है दैट इज 8146, ठीक है, 207241। आप जब मर्जी यहाँ पे या hello@edutap.co.in पे जब भी आपकी कोई भी query आए रिलेटेड टू दिस बैच या कुछ भी आपको पूछना है तो आप यहाँ मेल कर सकते हैं, या सुबह 9 बजे से शाम के 6 बजे तक कभी भी यहाँ कॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो बैच का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगली मुलाकात क्लास में होगी और मिल करके इस सपने को साकार करेंगे। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं क्लास में। Bye bye, take care, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।